तो ये वो सेशन है जिसका शायद आज पूरे देश को इंतजार होगा, क्योंकि बीते दो दिनों में जो खबरें आई हैं उसके बीच में चौपाल के इस मंच पर, न्यूज18 के इस मंच पर इस पर चर्चा, इस पर विमर्श होना बहुत जरूरी है। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए Bansuri Swaraj का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है नई दिल्ली लोकसभा से, और जिस लोकसभा से ये सांसद हैं उन्हीं की विधानसभा में विधायक हैं और दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्री Saurabh Bhardwaj. आप दोनों का अभिनंदन है। तो सौरभ जी, अचानक Kejriwal जी बाहर आते हैं बेल मिलने के बाद, और अचानक एक आम आदमी पार्टी के मुख्यालय पे कार्यकर्ताओं से बात करते हैं, संवाद करते हैं। संवाद करना तो अच्छी बात है, लेकिन जेल के अंदर जाने पर इस्तीफा नहीं देते, जेल के बाहर आने पर इस्तीफा देते हैं। कारण?
देखिए, जेल में जाने से पहले उन्होंने ये बात बोली थी कि जेल में भेजना एक षड्यंत्र का हिस्सा है और जेल में भेज के arvind kejriwal जेल में, sanjay singh जेल में, manish sisodia जेल में, सत्येंद्र जैन जेल में, विजय नायर जेल में, विभव कुमार जेल में, सारी पार्टी जेल में और हम छोटे-छोटे लोग बाहर, तो हमारी इस छोटी सी पार्टी को तोड़ा जाता, हमारी पंजाब की सरकार गिराई जाती, हमारी दिल्ली की सरकार गिराई जाती, हमें खत्म कर दिया जाता। इसलिए उन्होंने उसको संभाल के रखा।
लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ।
आज हमारे अभिभावक बाहर आ गए हैं, हमको मतलब कि अब हमारे सर पे वो हैं, तो उन्होंने कहा कि अब मैं इस्तीफा दे रहा हूं और दिल्ली की जनता तय करेगी अगर उनको लगता है।
तो इस्तीफा देना था तो राज्यपाल को दे देते इस्तीफा, विधानसभा भंग कर लेते, चुनाव करा लेते। ये दो दिन का वक्त क्यों मांग लिया?
अब दो <laughs> दिन का वक्त इसलिए था क्योंकि कल इतवार था, आज ईद है, तो जो फर्स्ट वर्किंग डे आएगा कल, तो वो इस्तीफा दे देंगे उपराज्यपाल को।
जी।
अब आपने बोला कि वो भंग क्यों नहीं की, अब वो भंग करके एक बार हम गलती कर चुके हैं, भंग कर देंगे तो वो लोग कहेंगे देखो ये ना सरकार से भाग गए, तो सरकार से नहीं भाग रहे, वो अपनी मुख्यमंत्री की कुर्सी को त्याग कर रहे हैं और कह रहे हैं अगर जनता वापस बिठाएगी और कहेगी हमारा बेटा ईमानदार है तो बैठ जाऊंगा, वरना अपने घर जाऊंगा।
जी। सरकार से भाग जी। देखिए, बेटा अगर ईमानदार है बांसुरी जी तो मैं वो दोबारा बैठेंगे, लेकिन आप लोगों ने बहुत डरा रखा है कि आप उनकी सरकार ना गिरा दे, डर उनको वो था।
बहुत विनम्रता से कहूंगी कि हमने तो बिल्कुल नहीं डराया, उनके कुकर्मों ने उनको डरा रखा है और शायद अपने विधायकों पर उनको विश्वास नहीं है। सौरभ भाई ने बोला कि, अ, जेल में उनको हमने डाला, बिल्कुल गलत है। इंडिपेंडेंट एजेंसीज हैं ईडी और सीबीआई, और इस देश की कचहरियों ने, मैं इनफैक्ट अपने साथ कुछ लेकर भी आई हूं, जरा विजय जी वो दिखाइएगा एक मिनट।
बहुत धन्यवाद। पूरी स्टैक है ऑर्डर्स की, जिसमें इस देश की कचहरियों ने यह पाया है कि माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी किंग पिन है शराब घोटाले के, और 90 से 100 करोड़ रुपए के किकबैक्स उन्होंने आम आदमी पार्टी की गतिविधियों के लिए जो गोवा इलेक्शन में इस्तेमाल हुआ था उसको लेने में उनकी भूमिका है। अब आप जानते हैं कि ट्रायल कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने उनको इस योग्य नहीं माना कि वो सीएम की भूमिका निभाते हुए, in fact bail condition honourable supreme court ने ये लगाई कि ना आप सीएम के दफ्तर जा सकते हैं, ना आप सीएम की भूमिका निभाते हुए किसी भी फाइल पे हस्ताक्षर कर सकते हैं। कल ऐसा लगा कि ये जो उन्होंने इस्तीफे का दावा करा है वो अपनी स्ट्रिक्ट बेल कंडीशन पर नैतिकता का आवरण डाला है अपनी व्यवस्था पे और एक राजनीतिक ढोंग करा है। और मैं भी पूछना चाहती हूँ, ये जो 48 घंटे का इन्होंने समय मांगा है, क्या बात सत्ता के मोह के लिए इनके राजनीतिक दल में कोई दंगल चल रहा है क्या?
जी।
देखिए, ऐसा है कि पिछले
bjp ने तो यह भी बोला कि 48 घंटे में कुछ फाइलें क्लियर करना चाहते हैं, कुछ छुपाना चाहते हैं।
अब आप एक बात सोचिए, कोई भी फाइल अगर साइन होगी तो सीक्रेटली तो हो नहीं सकती। फाइल साइन होगी तो एलजी साहब के पास जाएगी, आपको, बांसुरी जी को, सबको पता चल जाएगा। और आप क्या सोचिए कि क्या हो सकता है अड़तालीस घंटे में, कुछ भी नहीं है। दूसरी बात, दो साल से <laughs>
पर देखिए, देखिए ये तो दुर्भाग्य है कि सीएम जा ही नहीं सकते सीएम मुख्यालय।
दो साल से ये दुष्प्रचार अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ किया गया। इन्होंने इतना पैसा कमाया, हमारे पास सारे सबूत हैं, ये ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। दो साल हो गए इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को। अगर इतने ही सबूत पहले दिन थे तो दो साल बाद भी ट्रायल क्यों नहीं शुरू हुई? अब दूसरी बात, जब congress की सरकार, बस एक, एक बात, जब congress की सरकार थी, माननीय प्रधानमंत्री गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, वो बोलते थे कि सीबीआई पिंजरे में कैद तोता है।
तो क्या जी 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 जी
सुप्रीम कोर्ट कहता था पिंजरे में कैद तोता है, और congress कहती थी नहीं, ये तो इंडिपेंडेंट एजेंसी है, सीबीआई तो इंडिपेंडेंट काम कर रही है। आज congress नहीं है, आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, और वही सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि सीबीआई आज भी पिंजरे में कैद तोता है। मगर क्या कह रही है bjp?
जस्टिस, जस्टिस भुइयां ने ये बात बोली।
bjp कह रही है नहीं, ये इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट नहीं है।
जी जी बांसुरी जी, जस्टिस भुइयां ने ये बात बोली कि सीबीआई जो है वो पिंजरे में बंद तोते की तरह, उसको ये अपना परसेप्शन बदलना चाहिए। जस्टिस भुइयां ने ये बात को बोला,
ये
ऑर्डर में कही,
ऑर्डर,
नहीं,
ऑर्डर में कही
ऑब्जर्वेशन में तो बोली,
ऑब्जर्वेशन था, नहीं ऑर्डर नहीं था, ऑर्डर नहीं था।
नहीं, it's in the order, ऑर्डर है, मैंने पढ़ा है।
नहीं देखिए, आप, आप खुद वकील हैं, आप भी जानते हैं, ऑब्जर्वेशन थी, ऑर्डर तो ये था,
नहीं, ऑर्डर
ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेशन थी जहाँ तक मुझे
हाँ ऑब्जर्वेशन थी,
नहीं, it's
ध्यान में।
ऑर्डर नहीं।
in the order, I have read the order.
Okay okay,
नहीं, ऑर्डर जो फाइनल हुआ है उसके तहत माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी की स्कैम में संलिप्तता के कारण ही वो stringent bail condition paragraph 47 sub paragraph D में लगाई गई है, जो कि पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने जब ईडी के केस में जामीन दी थी तब भी उन्होंने एक संकेत दिया था कि आपको नैतिकता के आधार पर रिजाइन कर देना चाहिए, और तब भी ये कंडीशन लगाई थी। और सौरभ भाई यहां पर बात कर रहे थे ईडी सीबीआई की, चलिए आपका जांच एजेंसियों पे विश्वास नहीं, भाजपा पर विश्वास नहीं, इस टैग पे तो विश्वास है। ये तो वो सारे के सारे ऑर्डर्स हैं इस देश की विभिन्न कचहरियों ने पाए हैं, और honourable supreme court of India ने भी बेल सिर्फ इसलिए दी है क्योंकि ट्रायल में डिले होगी, लेकिन अरेस्ट को लीगल ठहराया है।
लेकिन बांस जी, लेकिन बांसुरी, अगर जस्टिस भुइयां कह रहे हैं कि ये परसेप्शन सीबीआई की बदलनी चाहिए, एजेंसीज की बदलनी चाहिए, तो ये तो एक स्ट्रांग मैसेज आपकी सरकार के लिए भी है, bjp की गवर्नमेंट के लिए भी है, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए भी है।
जस्टिस भूया कई ऑब्जर्वेशन सर थे, लेकिन जस्टिस सूर्यकांत जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे, दोनों का मिलके समन्वय और ऑर्डर क्या हुआ? ऑर्डर ये हुआ कि अरेस्ट लीगल थी, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के पास पुख्ता सबूत थे, इसीलिए अरेस्ट को वैध माना गया।
जी जी सौरभ, सौरभ मैं वापस आता हूं इस मुद्दे के ऊपर। आप कह रहे हैं देखिए बेल मिल गई, बेल क्लीन चिट तो नहीं है, बेल तो लालू प्रसाद यादव को भी मिली और बेल मिलने के बाद लालू प्रसाद यादव कन्विक्ट, कन्विक्ट हुए। सो बेल मिलना तो क्लीन चिट नहीं होता, तो बेल को आप लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी के भी क्या दिन आ गए, एक दौर था जब आप किसी पे भ्रष्टाचार का आरोप लगाते थे तो वो चिपक जाता था, आज आप पे लगा हुआ है और आपके नेता बेल पे बाहर हैं।
देखिए, आज जो दौर है उसके अंदर तो हर अपोजिशन के नेता के ऊपर ईडी और सीबीआई के खूब मुकदमे किए जाते हैं। सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है भारतीय जनता पार्टी की अजीत पवार भ्रष्टाचारी हैं, और शाम को अजीत पवार इनकी पार्टी के उप मुख्यमंत्री बन जाते हैं। ये तो साफ है, और एक बार नहीं, ये ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल हैं, वो हम कहीं से भी शुरू कर लें, कहीं तक खत्म कर दें, खूब ऐसे उदाहरण हैं कि जिनको इनकी ही एजेंसी ईडी और सीबीआई भ्रष्ट बताती है, उनको ये अपनी पार्टी में लेके उप मुख्यमंत्री और मंत्री बनाते हैं, मुख्यमंत्री तक इन्होंने असम के अंदर बनाया है, उसको छोड़ दीजिए। आज एक मुख्यमंत्री का ये आत्मविश्वास है खुद पे और अपनी जनता पे। वो कह रहा है कि आपने दो साल परसेप्शन चला लिया, दो साल आपने खूब दुष्प्रचार कर लिया कि मैं भ्रष्टाचारी हूं, मैंने सौ करोड़ ले लिए, सब कुछ ले लिया, ठीक है।
जी जी जी
वो मुख्यमंत्री कह रहा है कि कल चुनाव करा लो, ये भाग रहे हैं, हम कह रहे हैं कि चुनाव करा लो, जनता के उसमें आ जाओ, जनता की अदालत में देख लो कौन जीतेगा कौन हारेगा, जनता बता देगी। ये कह रहे नहीं अभी नहीं कराएंगे,
ठीक है,
तीन बातें।
बाद में कराएंगे। अरे कराओ ना, जल्दी कराओ, हम तो कह रहे तुरंत कराओ,
ठीक, तो फिर एक, एक आप बोलो कि चुनाव जल्दी कराओ, ये बहुत उत्सुक हो रहे हैं चुनाव कराने के लिए, तो आप लोग तैयार नहीं है?
तीन बातें। हाँ हाँ, हम तैयार हैं, हम तैयार हैं।
तो कराइए।
नहीं नहीं, तीन बातें, एक सेकंड, तीन बातें। सबसे पहले आपने कहा चुनाव जल्दी करवा लीजिए। मैं ये पूछना चाहती हूँ, यदि आप चुनाव जल्दी कराना चाहते हैं तो अकेले अपने इस्तीफे का दावा क्यों कर रहे हैं? पूरे मंत्रिमंडल से रिजाइन करके विधानसभा भंग करवाइए, हो जाएँगे चुनाव नवंबर में। आपने तो विरोधाभासी बात कही, आपने कह दिया इस्तीफा दूँगा 48 घंटे बाद और विधानसभा भंग नहीं होगी। दूसरी बात, आपने बात करी जनता की अदालत की, तो बहुत विनम्रता से कहूँगी, माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने लोकसभा के चुनाव में भी आकर प्रचार करा था, जेल का जवाब वोट उन्हीं का कैंपेन था, लेकिन दिल्ली की जनता बहुत समझदार है, वो जानती है सड़क, पानी, बिजली, सुएज, ड्रेनेज, ऐसी मूल सुविधाएँ आपके अधिकार क्षेत्र में आती हैं। एक दशक से माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने यहां पर सत्ता भोगी है, लेकिन दिल्ली वासियों के लिए कुछ करा नहीं, और इसीलिए सात की सात सीटों पे जनता की अदालत में वर्डिक्ट माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के खिलाफ आया है, सातों सीटों पे कमल खिला है। और तीसरी और सबसे अहम बात, अमीश भाई आप कह रहे थे कि 48 घंटे क्यों, कुछ भी हो सकता है। मैं जानना चाहती हूँ कुछ भी हो सकता है। अगले 24 घंटे में या तो हम सब बधाई दे रहे होंगे सौरभ भाई को, मंत्री लगाए मुख्य एक आगे लग जाए तो ईश्वर करे हम सब तालियाँ भी बजाए और बधाई भी दें। और दूसरा ये भी हो सकता है कि शायद माननीय मुख्यमंत्री जी का मन परिवर्तित हो जाए, क्योंकि उनकी कथनी और करनी में जमीन आसमान का अंतर होता है, वो मास्टर ऑफ यू टर्न है।
जी जी, वो मास्टर ऑफ यू टर्न है।
देखिए,
अच्छा, एक आपने भी यू टर्न लिया, congress के साथ अलायंस करा, उसके बावजूद, अ, bjp दिल्ली के अंदर सातों की सातों सीटें जीत गई।
देखिए दिल्ली का,
अब congress कह रही है कि नौटंकी कर रहे हैं अरविंद केजरीवाल, नाटक के किंगपिन है अरविंद केजरीवाल, अभी इस्तीफा दिया है फिर वापस ले लेंगे, दोबारा मुख्यमंत्री पद का तो सवाल ही नहीं है, अगली बार उनकी सरकार भी नहीं आने वाली, ये congress ने बोला है।
देखिए कल भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ताओं को भी मैं सुन रहा था, congress के प्रवक्ताओं को भी सुन रहा था, दोनों ने ये कहा कि साहब ये नाटक कर रहे हैं, अभी इनके कार्यकर्ता रोएँगे, कहेंगे साहब आप मत जाइए, मत जाइए, अरविंद केजरीवाल जी इस्तीफा ले लेंगे वापस। यही कहा, भाई पर कल तक रुक जाओ, आपकी ये हसरत भी पूरी हो जाएगी, ये बात साबित हो जाएगी अरविंद केजरीवाल सच बोल रहे हैं या भारतीय जनता पार्टी और congress सच बोल रही है, ये तो कल ही पता चल जाएगा, इसमें तो कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है।
लेकिन, लेकिन, लेकिन सौरभ जी, आप लोगों के लिए तो बड़ी एम्बेरसमेंट रह रही होगी आजकल। पहले आप congress के लिए वोट मांग रहे थे, आज से दो महीने पहले, ढाई तीन महीने पहले, और अब वो आपको नौटंकी बात कह रहे हैं।
क्यों नहीं, ऐसा तो, ऐसा तो देखिए, ये अकालियों के लिए पहले वोट मांगते थे congress, ये bjp वाले पंजाब के अंदर, इन्होंने महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार चलाई, ढाई साल वो रही, ढाई साल इनको बनना था, तो इन्होंने तो खूब किया, तो खूब किया, तो वो तो सबकी अलायंसेस इस तरीके की।
तो महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बनाई तो भुगता भी तो bjp वालों ने, अब congress के साथ अलायंस आपने लड़ा। जी जी
मैं एक सवाल पूछना चाहती
इन्होंने देखिए ना, छह महीने नीतीश कुमार के लिए वोट मांगनी पड़ती है, छह महीने गाली देनी पड़ती है, छह महीने वोट मांगते हैं, फिर छह महीने गाली देते हैं, ये तो चलता ही रहता है, इसमें क्या
जी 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 जी
एक,
बड़ी बात है।
जी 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 बा-, बांसुरी जी,
एक सवाल पूछना चाहती हूँ।
सौरभ भाई, आप तो स्वयं एक वकील हैं, मुझे ये बताइए, यदि दोबारा मुख्यमंत्री का पद माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ग्रहण करते हैं तो बेल कंडीशन तो काफूर नहीं हो जाती ना? तो बेल कंडीशन जहां पर आप आपके मुख्यमंत्री यानी अरविंद केजरीवाल जी को स्कैम में संलिप्तता के कारण इस योग्य नहीं माना गया कि वो सीएम के दफ्तर जाएं या सीएम की भूमिका निभाते हुए किसी भी फाइल पे हस्ताक्षर करे, अगर बाय किसी, मैं कहती हूं जिसे कहते हैं ना when pigs will fly, अगर वाकई वो दोबारा मुख्यमंत्री का पद ग्रहण भी कर लेते हैं तो बेल की कंडीशन तो काफूर नहीं होगी, उसको वायलेट करके पद ग्रहण करेंगे क्या?
देखिए, मैं आपको बताता हूं, देखिए मैं आपको दो तीन चीजें इसके विषय में बताऊं। पहली बात, 2015 में जब पहली बार मुख्यमंत्री बने पूर्ण बहुमत से, दो महीने बाद से इन्होंने कंडीशन लगानी शुरू कर दी।
जी।
पहले नोटिफिकेशन लाए, इन्होंने पावर ली, उसके बाद फिर एक कानून लाए, हमको सुप्रीम कोर्ट ने सारी पावर दे दी, उसके बाद ऑर्डिनेंस ले आए दस दिन बाद, उसके बाद बिल ले आए।
पर ये कंडीशन तो कोर्ट ने लगाई है।
तो ये कंडीशन है तो ये खूब लगाते रहे
नहीं, पर, पर ये पर
नहीं नहीं नहीं, पर ये
हैं।
ये कंडीशन तो ऑनरेबल
मगर
कंडीशन तो कोर्ट
कोर्ट
अरविंद केजरीवाल, हाँ मैं, मैं आपकी बात पे भी आता
ने लगाई है।
जी, ये ऑनरेबल कोर्ट ने कंडीशन लगाई है, ये एलजी और गृह मंत्रालय ने नहीं, नहीं लगाई।
हूं। तो अरविंद केजरीवाल, मैं, मैं, मैं आपको यही बता रहा हूं कि तमाम कंडीशनें और कानून लगाने के बावजूद अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में काम करके दिखाया।
जी
दूसरी बात, जो कंडीशन, जो कंडीशन कोर्ट ने लगाई वो कंडीशन तब लगाई थी जब इस मामले के अंदर किसी भी अंडर ट्रायल को बेल नहीं मिली थी, एक को भी नहीं मिली थी तब तक।
नहीं, क्या आपको लग रहा है कि अभी ऑनरेबल कोर्ट ने कंडीशंस गलत लगाई हैं? पर अभी भी मेंटेन्ड है।
नहीं, ऐसा नहीं है
मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, मेरी बात पूरा होने दीजिए।
जी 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 जी,
और उनको ईडी के मैटर में, क्योंकि उनका केस डिसाइड नहीं हो रहा था, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने इंटरिम बेल लगाते वक्त उनको ये बेल कंडीशन लगाई थी, ठीक है। उसके बाद तो जितने भी अंडर ट्रायल हैं, 40 के 40, सिर्फ एक है जिनका रिजर्व है, उनतालीस के उनतालीस को बेल मिल गई है without any condition, including Manish Sisodia, including all the businessman.
वो तो पद पर ही नहीं थे ना, वो तो डिप्टी सीएम रिजाइन कर चुके थे।
तो मैं ये बता रहा हूं, नहीं नहीं नहीं, तो जितने भी लोग हैं सबके सबको without any condition normal bail मिली है।
जी
इनका मामला इसलिए था क्योंकि इनको पहले इंटरिम मिली है, इसलिए वो इंटरिम वाली कंडीशन चल रही है। तो जब ये बेल में जाएंगे तो इनकी सारी कंडीशन हट जाएगी, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है,
ओके, बांसुरी, बांसुरी आप ऑफिसर ऑफ द कोर्ट भी हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि क्या ये जो कंडीशंस लगी हैं इसके लिए कोर्ट जा सकते हैं, ये इनका राइट है
जी। देखिए, सबसे पहले
जाहिर सी बात है।
उनको हटवाने के लिए वो जा सकते हैं, लेकिन अभी ये कंडीशंस लगी हुई हैं, लेकिन इनको लगता है इन सबके पीछे आप हैं।
मैं ये कंडीशंस नहीं, मैं देखिए, मैं दो बातें बोलूंगी। सबसे पहले तो सौरभ भाई, आप मंत्री हैं दिल्ली के, मैं दिल्ली की बाशिंदा हूं, आपकी बहुत इज्जत करती हूं, खुद वकील हैं, भ्रमित मत करिए लोगों को। दूसरी बात देखिए, बेल कंडीशन जो कोर्ट ने लगाई है वो एज इट इज रहेगी, अनलेस आपकी कोई ऐसी परिस्थिति होती है कि आप मॉडिफिकेशन के लिए वहां जाते हैं। लेकिन अगर वो मुख्यमंत्री का पद दोबारा भी ग्रहण करते हैं तो कोई भी सर्कमस्टांसेस चेंज थोड़ी होते हैं।
इसके लिए कि वो किसी भी प्रकार का प्रभाव ना डाल पाए किसी भी पॉलिसी पे, किसी भी अवसर पर, और क्योंकि स्कैम में वो सर से लेके पांव तक डूबे हुए हैं, इसीलिए कोर्ट ने ये पाया कि आप ना तो मुख्यमंत्री के कार्यालय जाएंगे ना फाइल पे साइन करें। एक बात मैं और कहना चाहूंगी, नहीं एक बात मैं और चाहूंगी,
मैं आपको एक उदाहरण दे देता हूं, मैं आपको एक उदाहरण दे देता हूं।
बी, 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 बीस सेकंड फिर।
नहीं ये जो कह रहे हैं कि किसी को बेल नहीं मिली थी, गलत बात है।
मैं
Kejriwal जी को एकदम अंत में मिली क्योंकि पैरिटी पर बाकियों को मिली थी, इसीलिए उनको मिली है। देखिए ये भ्रमित मत करिए, और ये
नहीं, ये गलत, गलत, मैं, मैं, मैं,
लेकिन दूसरी बात, दूसरी बात, एक
कंडीशन कोर्ट ने
मैं, मैं एक बात बड़ी
मेरा बांसुरी से सवाल है।
लगाई है, इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है।
क्लियर, मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूं।
बांसुरी bjp के बी, जी जी बीस बीस सेकंड Saurabh Bhardwaj and Bansuri Swaraj.
मैं आपको एक उदाहरण दे देता हूं आपकी जनता को, मैं आपकी जनता को एक उदाहरण दे देता हूं।
जी जी
हेमंत सोरेन ईडी के मामले में पीएमएलए के अंदर गए जेल, उनको रेगुलर बेल मिली और कोई कंडीशन नहीं लगी, दोबारा मुख्यमंत्री बन गए, सबके सामने है without any condition.
बिल्कुल,
Arvind Kejriwal ji के ऊपर सिर्फ कंडीशन इसलिए लगी थी क्योंकि उनको कोर्ट ने पहले इंटरिम दी और बाद में क्योंकि नीचे सीबीआई के कोर्ट ने उनको बेल दी, तो वो हो जाएगा, तो हो जाएगा ना, वो तो, वो तो it's just a process.
तो हटा देता सुप्रीम कोर्ट अभी, तो सुप्रीम कोर्ट अभी हटा देता बेल, तो हो जाए, जब होगा तब बोलिएगा।
मैं बताता रहा हूं, it is just a process. और आज की तारीख में भी मैं आपको बताऊं, मुख्यमंत्री जी को इजाजत है कि कोई भी फाइल जो एलजी के पास जाएगी उसको वो साइन कर सकते हैं।
पर bjp कह रही है, वीरेंद्र सचदेवा ने बोला, सेंट्रल मिनिस्टर्स ने बोला, bjp के प्रवक्ताओं ने बोला, सांसदों ने बोला कि कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन है दिल्ली के अंदर, मुख्यमंत्री सीएम ऑफिस नहीं जा सकता और मुख्यमंत्री दिल्ली की भलाई के लिए कोई काम नहीं कर सकता।
नहीं, bjp तो कहेगी भाई, bjp तो ये कहेगी भाई, bjp, bjp ने तो भाई एक बात बताइए, bjp ने कब कहा कि अरविंद केजरीवाल सही है? bjp तो छह महीने पहले भी कह रही थी कि अब अरविंद केजरीवाल जो है मुख्यमंत्री नहीं रह सकते।
ठीक है, पर कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन जी
इन्होंने अपने लोगों को हाईकोर्ट, मेरी बात सुनिए, मैं अपनी बात पूरी कर लूं, इन्होंने अपने लोगों को हाईकोर्ट भेजा, हाईकोर्ट के अंदर रिट लगाई कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, अरविंद केजरीवाल जी को हटाना चाहिए। हाईकोर्ट ने क्या कहा, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। इसका मतलब भारतीय जनता पार्टी झूठ बोल रही थी।
भाजपा ने कोई पीआईएल नहीं लगाई, भाजपा ने ना पीआईएल लगाई ना रिट पिटीशन लगाई, गलत, एकदम गलत,
उसके बाद सुप्रीम कोर्ट, इनके ही लोग गए, इनके ही लोग गए, उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस बात को उठाया गया, सुप्रीम कोर्ट तक ने भी मना किया कि ऐसा कोई प्रावधान नहीं है।
जी ठीक है, मैं मैं मैं
तो
गलत।
बांसुरी जी
भारतीय जनता पार्टी की माने तो अरविंद केजरीवाल को छह महीने पहले ही जो है मुख्यमंत्री के पद से हटा देना चाहिए।
ठीक है, बा, बांसुरी, बां, बांसुरी जी कौन सी जी
अभी जो सिर्फ है, सिर्फ ये है कि अरविंद केजरीवाल जी को सुप्रीम कोर्ट से इजाजत है, कोई भी फाइल जो एलजी के पास जाएगी उसको वो साइन कर सकते हैं। और मैं एक बात दावे के साथ बता रहा हूं क्योंकि मैं मंत्री हूं, आप इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा, बांसुरी जी भी क्रॉस चेक कर लें, कोई वकील हो तो उससे भी करा लीजिएगा। जितनी भी फाइल मुख्यमंत्री साइन करते हैं सारी की सारी एलजी के पास जाती है, इसलिए वो हर फाइल साइन कर सकते हैं, हर फाइल साइन कर सकते हैं।
एक एक क्रॉस चेक, एक क्रॉस चेक मैं करूंगा, आप लोग जरूर चाहेंगे वो क्रॉस चेक मैं करूंगा, लेकिन अभी नहीं, थोड़ी देर बाद में आप दोनों को क्रॉस चेक करूंगा।
मगर
लेकिन क्यों कह रही है bjp? क्योंकि आपके तमाम वरिष्ठ नेताओं ने, सांसदों ने, मंत्रियों ने बोला है कि कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन है दिल्ली के अंदर। क्यों ये कह रहे हैं कोई कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन नहीं है, मुख्यमंत्री जब चाहे जा सकते हैं।
कुछ नहीं है, होता तो मान लेते हैं कोर्ट इनकी
नहीं,
जी जी जी
बात।
कतई बिल्कुल एब्सोल्यूट पॉलिसी पैरालिसिस हो चुका है दिल्ली में और एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस का जन्म दिया है माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने। 177 दिन पहले इनको रिजाइन करना चाहिए था अगर इनका निर्णय वाकई नैतिकता के आधार पर है। अगर आप देखें, भाजपा की तो सरकार नहीं थी, लेकिन केंद्र में तब यूपीए की सरकार थी, जयललिता जी, मधु कोडा जी, लालू प्रसाद यादव जी, शिबू सोरेन जी, ये सब जब इनको अरेस्ट करा था, इन सबने नैतिकता के आधार पर रिजाइन करा था। माननीय मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी पहले मुख्यमंत्री हैं जिनकी हट से कि मैं सत्ता के मोह में सीएम की कुर्सी को जकड़े रहूँगा और जेल से सरकार चलाने के उनके इस दावे पे, इस जिद के कारण दिल्ली में एक पॉलिसी पैरालिसिस था और एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस था। और मैं आपको अभी बता दूँ, एलजी इनका बहुत फेवरेट शब्द है, हर चीज में ये एलजी का जाप करते हैं। लेकिन मैं आपको इतना बता दूँ, सुप्रीम कोर्ट की जो कंडीशन है कैटेगोरिकली अनइक्विवोकली साफ है। 47th para सब पैरा डी ये कहता है आप सीएम सेक्रेटेरिएट नहीं जा सकते, आप किसी भी फाइल पे साइन नहीं कर सकते।
तो अपने घर से तो फ़ाइल साइन कर सकते हैं, अपने घर में नहीं साइन कर सकते, उसमें नहीं। आप गलत बोल रही हैं, आप दोबारा चेक कर लीजिए और आप इसको ट्वीट करिएगा, मैं ट्वीट करूँगा। ऑर्डर क्या कहता है? ऑर्डर ये कहता है जो भी फ़ाइल एलजी के पास जाएगी उसको सीएम साइन कर सकते हैं। आप ब्यूरोक्रेट से कंफर्म कर लीजिएगा, जितनी भी फाइलें सीएम साइन करते हैं सारी की सारी एलजी के पास जाती हैं, इसीलिए सीएम सारी की सारी फाइलें साइन कर सकते हैं, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है।
तो मतलब आप कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की जो शर्तें हैं वो सुप्रीम कोर्ट की शर्तें गलत है।
नहीं, उससे कोई दिक्कत नहीं। मैं कह रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट की शर्त यह है कि आप अपने सेक्रेटेरिएट नहीं जा सकते, आप मीटिंग नहीं ले, नहीं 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 नहीं, उन्होंने बोला कि आप सिर्फ उन्हीं फाइलों पे साइन कर सकते हैं जो एलजी के पास भेजनी है, और सीएम सर जितनी भी फाइलें साइन करते हैं वो सारी एलजी के पास जाती हैं।
अच्छा, क्या छह शर्तें क्या है? जी, आप किसी फ़ाइल पर साइन नहीं कर सकते। लेकिन क्या आपको लगता है कि इतना मजबूरी वाला मुख्यमंत्री किसी प्रदेश में होना चाहिए?
नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है ना इसके अंदर। मैं आपको ये बता रहा हूँ,
अगर दिक्कत नहीं है
ठीक है जी
मैं इनको बता रहा हूँ, देखिए मैं आपको बताता हूँ, एलजी इनका, राष्ट्रपति इनका, केंद्र में सरकार इनकी, ठीक है, सब कुछ इनका, इनका ही है ना, देश का भी है, है तो इनका।
सर, देश क्या राष्ट्रपति तो जी जी
इनके पास अगर ये कॉन्फिडेंस होता कि दिल्ली की जनता इनके साथ है, जिस दिन अरविंद केजरीवाल जेल में गए और इनके मुताबिक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आ गया, ये सरकार को बर्खास्त करा के चुनाव कराते।
जी, क्या बांसुरी जी दिल्ली दिल्ली bjp में कॉन्फिडेंस कमी की कमी है?
इनमें कॉन्फिडेंस नहीं है। आप समझिए, ये डर रहे हैं जनता के सामने जाने में, क्योंकि पहले दिन से इनको मालूम है जनता के पास जाएँगे तो जनता कहेगी तुमने अरविंद केजरीवाल को फंसाया है, तुमको वोट नहीं देंगे।
ओ, क्या दिल्ली bjp में कॉन्फिडेंस की कमी है? जवाब जवाब जवाब।
कहते नहीं, जनता ने तो अपनी अदालत में वर्डिक्ट अभी 4 जून को इनके खिलाफ दिया।
वो तो चुनाव ही दूसरा था, वो चुनाव दूसरा था।
अरे एक सेकेंड सौरभ भाई, एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं, मैं बोलना चाहती हूँ, बेल पे, इंटरिम बेल पर आए थे और प्रचार के बहाने पर ही आए थे।
नहीं, अरविंद जी बेल पे आए थे उस पे बाहर। जी
आपको याद होगा इनके वकील ने सुप्रीम कोर्ट में बेल में जो अर्जी लगाई, जो दलील दी, वो ये थी कि प्रचार के लिए आप समय दीजिए। इंटरिम बेल पर आए थे, आके पूरे में प्रचार करके गए थे, जेल का जवाब वोट मांगा था। लेकिन दिल्ली की जनता ने क्या वर्डिक्ट दिया? सातों सीटों पर कमल खिलाया। और मैं पूछना चाहती हूँ, पिछले 2 सालों से एमसीडी में aam aadmi party की सरकार है, एक दशक से दिल्ली में aam aadmi party की सरकार है, दिल्ली में पूरा कैबिनेट ऑब्वियसली aam aadmi party का है, मुख्यमंत्री aam aadmi party का है। तो जरा मुझे एक बताइए, दिल्ली में सड़क, बिजली, पानी, ड्रेनेज, सुएज की इतनी जर्जराती हुई हालत क्यों है? एक दशक से आप यहाँ पर सत्ता भोग रहे हैं, लेकिन दिल्ली का पूरी की पूरी व्यवस्था इतनी चरमरा रही क्यों है?
उसका जवाब दीजिए ना।
मैं मैं एक छोटी सी, मैं मैं आपका
लेकिन लेकिन अरविंद केजरीवाल जब बाहर आए थे तो उन्होंने एक ही बात, अभी मैं क्रॉस चेक करूंगा अगले दो मिनट के बाद, लेकिन अरविंद केजरीवाल जी जब बेल के बाद बाहर आए थे तो उन्होंने बोला था कि देखिए ये चुनाव है, अगर आप मुझे वोट देंगे तो मैं जेल से बाहर आऊंगा और अगर आप मुझे वोट नहीं देंगे तो मैं जेल में वापस चला जाऊंगा। लेकिन वो तो अब जेल से बाहर आ ही रहे हैं। और एक दिन पहले सीजेआई पे आप लोग अटैक कर रहे थे कि उनके घर पे पूजा पे चले गए, पूजा पे चले गए,
दिल्ली में घंटी बजा रहे थे, वो तो सबने अटैक किया, वो अटैक तो वो तो बहुत सारे लोगों ने अटैक किया, तो उन्होंने कोई ना बेल दी है,
प्रधानमंत्री मोदी चले गए, बताइए अगले दिन बेल मिल गई, पर सुप्रीम कोर्ट ने बेल दी है।
सुप्रीम कोर्ट ने बेल दी है। अगर सुप्रीम कोर्ट से बेल मिल गई तो इसका मतलब जो ठीक ठीक है उसको ठीक ना कहें और जो खराब है उसको खराब ना कहें।
लेकिन आप लोग तो कह रहे थे
मैं आपको दिल्ली का ट्रेंड बता रहा हूं। 2014 में दिल्ली में चुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी को सातों सीटें दी, अरविंद केजरीवाल को बासठ सीटें दी सत्तर में से। 2019 में चुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी को सातों सीटें दी, अरविंद केजरीवाल को सत्तर में से बासठ सीटें दी। 2024 का चुनाव हुआ है, इनको सातों सीटें फिर मिली हैं और ये बात ये भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं और सब जानते हैं, इस बार सत्तर की सत्तर सीटें अरविंद केजरीवाल को जनता देगी।
सत्तर की सत्तर सीटें, तो एक भी नहीं छोड़ना इनके लिए आप।
ये, ये और ये बात ये जानते हैं अमीश भाई, ये बात ये जानते हैं, वरना जिस दिन इनके हिसाब से देश दिल्ली के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हो गया उस दिन सरकार को भंग करके चुनाव कराते, ये चुनाव करा नहीं सकते।
और,
और
देखिए इनका ट्रैक
और
अभी भी मैं बता रहा हूं, हम बार बार कह रहे हैं चुनाव कराओ, ये कह रहे हैं नहीं अभी नहीं कराएंगे।
रिकॉर्ड रहा है, इन्होंने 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 2014 में मोदी मोदी जी की प्रचंड लहर थी, वो जीत।
अमीश भाई, और 4 जून का विस्मरण हो गया, 4 जून के रिजल्ट्स का विस्मरण हो गया सौरभ भाई।
नहीं, हमने बोला सातों जीत गए आप और अब हम सत्तर जीतेंगे। हम तो बोल रहे हैं दिल्ली अपने ट्रेंड पे कायम है, वो ट्रेंड आगे चलेगा।
जो दिल्ली का, जो दिल्ली का 2 महीने पहले आपको वर्डिक्ट मिला है उसका आपको विस्मरण हो गया।
अच्छा ये जो सीजेआई, क्योंकि बांसुरी जी आप बहुत वरिष्ठ वकील भी रही तो है, सवाल मेरा ये है कि जो सीजेआई को लेकर अभी विवाद हुआ, प्रधानमंत्री जी गणेश पूजन में गए, उस पर आप क्या कहना चाहती हैं?
जी, बेबुनियाद विवाद है, गणपति सबके हैं, बस इसलिए क्योंकि, और एक चीज और बोलूं, नरेंद्र मोदी केवल प्रधानमंत्री नहीं है, नरेंद्र मोदी एक श्रद्धालु भी है, एक भक्त भी है, एक इंसान भी है। और वो अगर जस्टिस चंद्रचूड़ के यहाँ पर गणपति दर्शन के लिए चले जाते हैं, इसका अर्थ ये नहीं है कि जुडिशरी का राजनीतिकरण हो गया है। अगर आप देखें सुप्रीम कोर्ट के ही वर्डिक्ट्स पे ये सत्यमेव जयते ट्वीट करते हैं, तब इनको कहां पे लगता है? ये बहुत, ये ना बहुत मैं कहूंगी संकीर्ण मानसिकता की बात है।
क्या ये आपको लगता है कि मतलब किसी के घर पे कोई जा सकता है कार्यक्रम के अंदर, सार्वजनिक जीवन में आप लोग भी हैं, आप भी जाते होंगे अपने विरोधियों के यहाँ भी, अपने पक्ष के लोगों के यहाँ पर भी, क्या आपको लगता नहीं कि ये बिलो the belt था इस पूरे घटनाक्रम में?
देखिए मैं नहीं, नहीं बिल्कुल देखिए, मुझे जहां तक याद है इनके केंद्रीय लॉ मिनिस्टर थे किरण रिजिजू, और उन्होंने जितना चीफ जस्टिस पे डायरेक्ट अटैक किया और जुडिशरी पे अटैक किया उतना तो किसी ने नहीं किया।
जी।
हमारे तो किसी भी आदमी ने, ऐसे नेता ने जो है डायरेक्ट अटैक नहीं किया जितना किरण रिजिजू ने किया। इन्होंने तो यहां तक कहा,
लेकिन इंडिया अलायंस ने तो किया ना, आप अलायंस का हिस्सा हैं अभी।
नहीं किया, किया मैं बोल रहा हूं, मगर अगर अटैक करना पाप है तो वो पाप तो देश के लॉ मिनिस्टर कर रहे थे काफी दिनों से और लगातार अपने ट्विटर पे करते रहे उसके ऊपर।
वो लॉ मिनिस्टर तो अब तो है नहीं काफी टाइम से,
नहीं मगर थे, आज भी मंत्री तो हैं। और इनके और उसके ऊपर कभी प्रधानमंत्री जी ने नहीं कहा कि भाई आप चीफ जस्टिस के ऊपर अटैक क्यों कर रहे हैं, आप इस कॉलेजियम सिस्टम पे अटैक क्यों कर रहे हैं।
लेकिन वो तो जी जी चलिए बांस बांसुरी, लेकिन एक दिन पहले बोला जा रहा था कि देखिए ये हो गया है तो अब देखिए निर्णय कैसे आएंगे, लेकिन अगले दिन निर्णय आ गया, बात ये हो गई।
बार बार अटैक हुआ, लगातार हुआ। देखिए जो लोग, जो लोग इस पे एतराज उठा रहे हैं उनका क्या कहना है, मैं आपको उनका एतराज समझा देता हूं क्योंकि मैंने उसको पढ़ा।
जी जी जी,
उन लोगों का मानना है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जितने भी मैटर्स जाते हैं वो generally state versus central government होते हैं या कोई private party versus central government होते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट की रिप्रेजेंट जो करता है मेन तो, मुख्य तौर पे वो प्रधानमंत्री होते हैं। तो जो चीफ जस्टिस प्रधानमंत्री के खिलाफ मुकदमों पे फैसला कर रहा हो वही प्रधानमंत्री उनके घर में, तो उनके घर में
तो आप लोगों को चीफ जस्टिस पे भरोसा नहीं है? मतलब आपको लगता है चीफ जस्टिस के घर अगर पीएम चले जाएंगे तो चीफ जस्टिस पीएम के पक्ष में फैसला दे देगा?
नहीं। तो मुझे एक बात बता दीजिए
गलत बात,
चीफ जस्टिस से मैं मिला हूं, कल
अमीश जी, अमीश
गलत बात
को मेरे खिलाफ मुकदमा जाएगा, आपको लगता है वो मेरे
जी,
अमीश भाई,
पक्ष में फैसला दे देंगे?
अम, अम, अमीश जी, अमीश नहीं, मैं आपको बताता हूं अमीश जी, ये शुचिता नहीं, मुख्यधारा की बात नहीं है, बात यह है तो, तो फिर हर आदमी जो है कोर्ट्स के लिए क्यों ये कहा गया, जुडिशरी के लिए तो कहा गया, ये बता देंगी बांसुरी जी, उनको बताया गया they should maintain aloofness.
ये क्या मतलब एग्जाम्पल है जी? मुख्य न्यायाधीश पे भरोसा नहीं है इस देश के विपक्ष को, फिर ji ओके ओके
क्यों कहा गया? इसलिए कहा गया
नहीं इतना
सर, टाइम खत्म हो रहा है।
क्योंकि उनको समाज से थोड़ी सी दूरी बना के रखनी चाहिए।
जी जी जी
वरना मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए मेरा, मेरे ऊपर जो है रेप के चार्जेस लगे हुए हैं, ठीक है, और जिस जज के पास मेरे ऊपर रेप के चार्जेस चले हैं मैं ही उसके घर चला जाऊं, लोग कहेंगे अच्छा जी आपको
ना प्रधान, देख देखिए देखिए
ये तुलना बिल्कुल बहुत गलत और आपत्तिजनक,
जज के ऊपर भरोसा नहीं है, आपके ऊपर, आपके ऊपर
नहीं जी आपत्ति है
ये आपत्तिजनक है, इनको बोलिए माफी मांगे, अपने शब्द वापस ले।
नहीं, मैं तो अपने ऊपर बता रहा हूं, नहीं नहीं, नहीं, मैं उनके ऊपर जो आरोप, देखिए उनके ऊपर इलेक्टोरल बॉन्ड के आरोप लगे हुए हैं, नहीं मैंने तो बात ही नहीं की, मैंने तो अपने ऊपर बोला है, मैंने बोला उनके ऊपर इलेक्टोरल बॉन्ड के आरोप
नहीं, ये उपमा, ये तुलना, ये उदाहरण देना ही नहीं बनता था आप देश के प्रधानमंत्री की तुलना एक रेपिस्ट से करेंगे। आपने अभी उदाहरण दिया सौरभ भाई, नहीं, इनको बोलिए ये अपने शब्द वापस,
नहीं ये जी जी जी, लेकिन
लगे हुए हैं, उनके ऊपर
अपने शब्द वापस लीजिए, ये
प्रधानमंत्री पर,
देखिए, उनके
उदाहरण सरासर
प्रधानमंत्री जी पर
ऊपर
गलत था ना,
इस तरह के ना ना
प्रधान, देखिए
ये उदाहरण बहुत आपत्तिजनक था, इस उदाहरण का यहाँ पे कोई स्थान ही नहीं था।
नहीं नहीं, अब आप, अब आप बिना बात की बात का मुद्दा बना ले तो बात अलग है।
नहीं, आप भी जानते, बिना बात की मुद्दा नहीं है, आपने अभी नहीं, आपको ये शोभा ही नहीं देता सौरभ भाई।
बात साफ है कि अगर कोई आरोपी है और उसके जज के पास ही वो आरोपी उसके घर में ही पहुंच जाए तो आप उस जज को क्या कहेंगे कि जज को क्या, जज के ऊपर भरोसा नहीं है?
आप स्वयं एक संवैधानिक पोस्ट पे बैठिए, आपको इस प्रकार उसकी तो वो तो मुद्दा
ये शुचिता आपके,
ए, ए, एक एक करके,
ही नहीं है ना।
ये
एक
एक मिनट
देखिए, देखिए
एक करके, एक एक करके जी
अमीश भाई, आपके मंच से
इसके ऊपर आप कितनी भी बहस कर लीजिए,
जी
इन्होंने एक इतनी आपत्तिजनक
इसके ऊपर आप कितनी भी
नहीं गलत गलत ग, ये, ये बिल्कुल बिल्कुल
बात कही है, इसका खंडन कर रही है, उनको बोलिए कि अपने शब्द
नहीं नहीं नहीं,
प्रधानमंत्री पे इस तरह का कोई
वापस।
देखिए जबरदस्ती की आपत्ति अगर आप अपने गले में चिपका लेंगे तो मैं उसका इलाज कुछ नहीं
आरोप नहीं है, प्रधानमंत्री पे इस तरह का कोई आरोप नहीं है।
इस उदाहरण का यहाँ पर स्थान ही नहीं था।
कर सकता। मैं उस उदाहरण के ऊपर आज भी खड़ा हूं और मैं बोलता हूं ये उदाहरण
आप अगर देश के
पर
बिल्कुल ठीक है।
प्रधानमंत्री की
देखिए ये उदाहरण
नहीं,
तुलना,
जायज नहीं, जायज नहीं, ये जायज नहीं है।
देश के प्रधानमंत्री क्या-क्या करते रहे हैं अपने जीवन में सबको पता है।
सौरभ भाई भाषा का संयम रखिए, भाषा का संयम रखिए।
आप, आप ये मत समझिए कि देश के प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री का क्या इतिहास रहा है वो सारा Hindustan जानता है।
आप स्वयं एक संवैधानिक पोस्ट पे, this is not done, this is not done, it is unbecoming of you, you are a constitutional post holder yourself.
देखिए, इस चीज पे आप, आप मेरा मुंह मत खुलवाइए, आप मेरा मुंह मत खुलवाइए, आप, आप मेरा मुंह मत खुलवाइए।
जी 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 जी, मुझे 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 लगता है कि लेकिन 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 प्रधानमंत्री पर ऐसा कुछ नहीं है, मुझे नहीं
सबको मालूम है कि क्या होता था और क्या होता रहा है।
भाषा का संयम रखिए, आप एक जनप्रतिनिधि हैं,
लगता।
आप, आप जरा सुनिए कि वो जो है आपके जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, आप, आप सुन लीजिए, आप सुन लीजिए।
आप रहने दीजिए, आप अपने आप को और ज्यादा एम्बैरेस मत करिए।
जी जी नहीं, लेकिन प्रधानमंत्री पे इस तरह का कोई चार्ज नहीं है, मुझे नहीं लगता कि वो बात जायज है।
आप
लेकिन क्योंकि आपने एक एग्जाम्पल दिया, मेरा निवेदन है।
नहीं, मैंने
आ, अब मैं आगे बढ़ता हूं क्योंकि क्रॉस चेक की मैंने बोला था, एक छोटा छोटा सवाल है, आप दोनों से क्रॉस चेक कर लेते हैं। एक बताइए, जब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में थे तो आप लोग उनसे ऑर्डर कैसे ले रहे थे?
उनसे कोई ना कोई मिलने जाता था, वहां से कोई ना कोई बातचीत हो जाती थी। भाभी जाती थी मिलने, कई बार आतिशी जाती थी मिलने।
तो अच्छा,
आम आदमी के आवरण में बहुत ही खास व्यक्ति हैं, इसलिए खास व्यक्तियों के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, उनके लिए तो कोई ना कोई रूल्स है ना रेगुलेशंस हैं।
लेकिन लेकिन जी एक क्रॉस चेक आपको कर लेता हूं, क्या दिल्ली bjp इस बार के चुनाव में कोई चेहरा लेके आके आएगी आगे?
है ही नहीं चेहरा इनके पास, लाएंगे कहां से?
मैं तो उनसे सवाल पूछ रहा हूं, उनसे सवाल पूछ रहा हूं, उनसे सवाल पूछ रहा हूं, जवाब
अरविंद केजरीवाल के खिलाफ है ही नहीं कोई चेहरा इनके पास।
साठ से ज्यादा विधायक इनके पास
होता तो अब तक ले नहीं आते।
दस सेकंड, दस सेकंड।
है,
ये उन्नीस सौ सत्तानवे से दिल्ली से सत्ता से बाहर है, अगर इनके पास चेहरा होता तो अब तक आ गया होता।
ठीक है बांसुरी जी,
मैं कह रही हूँ साठ से ज्यादा विधायक इनके पास है। और नहीं नहीं
हमारा ही लेंगे इसका मतलब, इसका मतलब हमारा ही कोई एक लेंगे अब।
नहीं नहीं, एक सेकंड, मेरी बात तो पूरी सुनिए।
भैया छोड़ दो,
पूरी तो पूरी
अरे भैया पूरी बात तो सुनिए।
हमारा छोड़ दो, अपना
अरे
अब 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 सौरभ जी,
बनाओ कोई,
कोई बात
सौरभ
अपना आरएसएस से ढूंढ के लाओ,
अपना ही बनाएंगे।
सौरभ जी,
अपना लेके आओ कोई, हमारा छोड़ दो।
सौरभ भाई क्या बात, मेरे तर्क से इतना डर गए हैं कि बार बार आपको हस्तक्षेप करना पड़ रहा है, तो बात तो पूरी करने दीजिए ना।
नहीं नहीं, मैं बता रहा हूं क्योंकि आप, आप हमारे लेते रहते हैं ना, इसलिए।
अरे कोई बात, अच्छा आपको विश्वास नहीं अपने वालों पे?
अब विश्वास के आप ईडी के छापे डालते हैं बेचारों के ऊपर, वो क्या करेंगे?
चलिए मैं अपनी बात पूरी कर लूं या फिर मेरे तर्क से
जी नहीं, एक
आप हमारे बेचारे राजकुमार
इतना डर गए?
एक सेकंड, देखिए अब ये bjp से सवाल है क्रॉस
आनंद ले गए।
मैं बस, हाँ तो मैं वही कहना चाह रही हूँ कि भाई
चेक का। जी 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 जी,
देखिए, एक राजकुमार आनंद पे छापा पड़ा ईडी का, उसको ले गए। दूसरे, दूसरे हमारे
मतलब आप ये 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 अब अब
चलिए मेरे तर्क की तीव्रता,
करतार सिंह तंवर के ऊपर इनकम टैक्स का छापा पड़ा, उसको ले गए।
अन्याय अन्याय है। एक एक कटसी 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 डिमांड
अमीश भाई
अच्छा सुनिए मेरी बस एक छोटी सी बात।
नहीं, मैं आपको, आपने बोला कटसी डिमांड, उनको दस
अच्छा ठीक,
कर्टसी तो मैं छोड़ चुके हैं, लेकिन मैंने कहा ना मेरे तर्क की तीव्रता से इतना डर गए।
सेकंड, मेरे पास समय।
नहीं।
चलिए मैंने कहा ना साठ से ज्यादा विधायक इनके पास है, लेकिन इतना ज्यादा टैलेंट का अकाल पड़ा हुआ है कि अभी तक एक भी इनके पास मुख्यमंत्री बनने के लिए कोई नहीं
इसीलिए हमारे ले रहे हैं, इसीलिए हमारे दो और ले गए।
शुक्रिया,
था, इसलिए एक सौ सतहत्तर दिन तक रिजाइन भी नहीं करा।
सुनिए,
रही बात भाजपा की, हमारे पास टैलेंट की कोई कमी नहीं है, आप चिंता मत करिए, चेहरों का भरमार है।
अच्छा अब मेरे को टाइम दे दो, अब मेरे को, अब मेरे, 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 प्लीज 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 ऐसा देखिए, हमारे एक मंत्री के ऊपर ईडी का छापा मारा, प्रेस कॉन्फ्रेंस करी कि वो भ्रष्टाचारी है, करोड़ों रुपए मिले, उसको इन्होंने हमारे से रिजाइन किया।
बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। बिल्कुल समय सर खत्म हो गया। हाँ बोलिए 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 बोलिए।
मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि इनके यहाँ जाने वाले हैं, इन्होंने बोला नहीं हमारे यहाँ बिल्कुल नहीं आएंगे, और इनके यहाँ राजकुमार आनंद चले गए, चले गए ना, जाने था।
सर, पर बाद में गए वो तो, पर बाद में गए। बहुत बहुत बात।
दूसरा, दूसरे, दूसरे करतार सिंह तंवर छतरपुर से विधायक थे, इनकम टैक्स का छापा पड़ा, इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कही कि डेढ़ सौ करोड़ रुपए मिले, उनको भी ले लिया इन्होंने।
अब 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 समय ठीक है, शुक्रिया, शुक्रिया आपका
दो आदमी ऐसे लिए इन्होंने।
बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए।
समय यहां समाप्त हो गया है।